Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal and Laos काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में चल रहा है, तो हम लाओस का Map Analysis आज करने वाले हैं। एंड अगेन जैसे हमने तंजानिया का किया था, तो इसके अंदर भी हम करंट अफेयर्स को भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, स्टैटिक पोर्शन को भी डिस्कस करेंगे और लाओस को तो ऑफकोर्स डिस्कस करना ही है, मैप को डिस्कस करना ही है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही इस बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स जो Unacademy के आर्टिकुलेट चैनल की हैं वो मिलती रहें। You should also join our Telegram channels, तो आप लोगों को हमारे Telegram चैनल्स को भी ज्वाइन करना चाहिए जिससे कि आपकी यूपीएससी की तैयारी अच्छे से हो सके, क्योंकि आपको इसमें रेगुलर अपडेट्स मिल जाएंगे, PDF फाइल्स मिल जाएंगी और अन्य रिसोर्सेज जो भी आपके एग्जाम से संबंधित हैं वो सारे के सारे यहाँ पे डाल दिए जाते हैं। तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा। तो ये Unacademy Articulate का Telegram चैनल है। इसके अलावा ये मेरा पर्सनल डिस्कशन ग्रुप है स्टडी टाइम वाईटी, आप इसे सर्च करेंगे तो Telegram पे आ जाएगा। इसके अंदर आपके कोई भी सवाल जवाब हो तो वो आपको सभी एड्रेस किए जाते हैं। एंड ये मेरा अनिकेत सर के नाम से Telegram चैनल है जिसपे मेरी और जो अपडेट्स हैं वो आती रहती हैं, तो आपको इसको भी ज्वाइन कर लेना चाहिए। ऑफकोर्स ये सब फ्री है। तो हमारे नए तीन बैचेस शुरू हो रहे हैं Unacademy प्लस पे, जो कि आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन कराएंगे 2020-21 के प्रीलिम्स के लिए एंड ऑफकोर्स मेंस के लिए, और पूरा इंटरव्यू कोर्स भी इसमें कवर होगा। तो आप देख सकते हो कि ये बायलिंगुअल बैच है, इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों का ही इस्तेमाल किया जाएगा। ये हिंदी ओनली बैच है जिसके अंदर अगेन अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी और काफ़ी ज़्यादा आपको कंफर्टेबल रहेगा। एंड ये इंग्लिश ओनली बैच है, अगर आपको रीजनल लैंग्वेजेस आती हैं या फिर हिंदी नहीं आती, आप इंग्लिश मीडियम से पढ़ते हैं तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट बैच है। तीनों के अंदर ही आपका जो बैच है वो 15 जून से स्टार्ट हो रहा है और आपका पूरा कंप्लीट इसमें सिलेबस कराया जाएगा। प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज़ भी कराई जाएगी, डाउट क्लियरिंग सेशंस भी होंगे और इंटरव्यू प्रिपरेशन भी कराई जाएगी। एंड आप अगर मेरा कोड यूज़ करते हो ANI7 तो आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 24 मंथ्स का प्लान है जिसमें आपको 67% तक ऑफ मिल जाता है एंड 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग my code. And अगर आप 12 मंथ्स का प्लान लेते हो तो आपको 54% डिस्काउंट मिलता है और ANI7 code use करके आपको 10% एक्स्ट्रा और डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा हमारा एक all India free mock test हो रहा है 21 जून को, जिसके अंदर आप पार्टिसिपेट कर सकते हो और अपनी सेल्फ असेसमेंट देख सकते हो कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं और आपको कितनी प्रिपरेशन की किस एरिया में ज़रूरत है। सो लाओस जो है पहले एक फ्रेंच कॉलोनी होता था, जैसे हम ब्रिटिशर्स की कॉलोनी थे तो ये फ्रेंच कॉलोनी या फ्रेंच इंडो चाइना के अंदर आता था, तो French use to called Indo China.
जो चाइना के नीचे और इंडिया के ईस्टर्न साइड में एरिया पड़ता है, उसको इंडो चाइना या फ्रेंच इंडो चाइना बोला जाता था, जिसके अंदर से आज के वियतनाम, लाओस और कंबोडिया वाले एरियाज निकले हैं। और ऑल तो थोड़ा सा चाइना भी का एरिया आप कह सकते हो, प्रेजेंट डे चाइना का एरिया भी इंडो चाइना में था, एंड उसको फिर जो प्रेजेंट डे वाला चाइना उसने उसको अपने कब्जे में कर लिया। So recently Prime Minister of India had telephonic conversation with Prime Minister of Laos. Both the leaders exchanged views on the health and economic challenges posed by global COVID-19 problem. तो दोनों ने कोरोना वायरस के सिचुएशन को डिस्कस किया। They agreed on the need of international cooperation. तो उन्होंने माना कि दोनों को ही इंटरनेशनल कोऑपरेशन को देखना पड़ेगा और बेस्ट प्रैक्टिसेस को शेयर करना पड़ेगा, एक्सपीरियंसेस को शेयर करना पड़ेगा, जिससे कि पोस्ट कोविड नाइन्टीन वर्ल्ड के अंदर जो इकोनॉमी है, जो लोगों का भलाई है, वो की जा सके, वेलफेयर ऑफ द पीपल की जा सके। India's Prime Minister highlighted that India's historic and cultural links with Laos and expressed satisfaction at being involved in the restoration of Wat Pohu Hindu Temple Complex of World Heritage Site. ये इंपॉर्टेंट है इसमें कि एक तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने कहा कि हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है कि हमारे आपके साथ हिस्टोरिकल और कल्चरल लिंक्स थे। तो आपको बताया कि पुराने टाइम्स में, एंशिएंट इंडिया के टाइम पे इंडिया के बहुत ज़्यादा लिंक्स थे साउथ ईस्ट एशिया के अंदर, और इंडियन कल्चर और हिंदुइज्म जो था वहाँ पे प्रोमिनेंट रिलीजन था। तो वहाँ पे उस, उस चीज़ की बात की एक तो इन्होंने, और दूसरा इन्होंने वट पोहू हिंदू टेम्पल जो है उसकी बात की। तो जो एक एंशिएंट टेम्पल था वट पोहू टेम्पल, जो आज की डेट में वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर होता है, इसको भी हमें स्टडी करना है। यहाँ से आपको क्वेश्चन, फैक्चुअल क्वेश्चन बन सकता है। ये इमेज देख सकते हो आप वट पोहू टेम्पल कॉम्प्लेक्स की। तो आप देख सकते हो ऑलमोस्ट इन रूइंस है, ये सब पूरा तरह से ख़त्म हो चुका है, रूइंस बने पड़े हैं और पूजा वगैरह को तो यहाँ पे कोई मतलब ही नहीं है। तो कहीं ना कहीं बहुत बुरी हालत इस टेम्पल की अभी हुई हुई है। He has also reiterated that India's commitment to continue its development partnership with Laos, a valued partner in India's extended neighborhood. तो इंडिया का एक्सटेंडेड नेबरहुड का पार्ट मानता है, दोनों की साझी डेवलपमेंट चाहता है, यानी कि दोनों की इकट्ठे डेवलपमेंट चाहता है। Laos Prime Minister thanked India's support for Laos developmental programs in the capacity of building and in capacity building and scholarships. तो जो हम स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड करते हैं वहाँ के बच्चों को और जो हम कैपेसिटी बिल्डिंग करने की वहाँ पे कोशिश कर रहे हैं, उसकी जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर उन्होंने भी तारीफ की। तो ये लाओस का मैप आ गया। तो हमने देखा कि इंडो चाइना के अंदर तीन एरियाज आते थे, लाओस, वियतनाम एंड कंबोडिया। तो कहने का मतलब है कि ये सारा एरिया जो था ये इंडो चाइना था, फ्रेंच के अंदर आता था। बाद में ब्रेकअप होकर ये तीन देशों में बन गया और ऊपर वाला जो कुछ एरिया है वो चाइना ने ले लिया। सो ये सब हो गया। एंड ये हाइना आप ये देख सकते हो, ये भी चाइना का आइलैंड है। अब इसके अंदर जो ये ऊपर वाला एरिया है जो ऑरेंज में दिख रहा है आपको, ये है लाओस।
और इसके अंदर जो मेन प्रमुख रिवर जा रही है वो है मेकोंग रिवर। आसपास के पड़ोसी कंट्रीज़ की बात करें तो म्यांमार है, थाईलैंड है, कंबोडिया है और चाइना है। तो ऑफकोर्स हमारा इससे कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, हमारा डायरेक्ट रिलेशन म्यांमार तक ही होता है, लेकिन हम इसको एक्सटेंडेड नेबरहुड का पार्ट मानते हैं और ये साउथ चाइना सी के अंदर भी लगता है जहाँ पे चाइना अपनी डोमिनेंस कर रहा है। तो कहीं ना कहीं अगर हम लाओस, वियतनाम और कंबोडिया जैसे देशों के साथ अपने अच्छे रिलेशंस बनाते हैं तो हम साउथ चाइना सी के अंदर चाइना की जो डोमिनेंस है उसको भी काउंटर कर पाएंगे। तो इसीलिए लाओस हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट एरिया है। प्लस कल्चरली और रिलीजियसली भी हमारे लिंक्स हैं, तो उनकी भी बात ज़रूरी हो जाती है। Based on the historical and civilizational foundation, India and Laos are enjoying long-standing friendly and mutual supportive relations. तो हमारे यहाँ कल्चरल और हिस्टोरिकल और सिविलाइजेशन जो चीज़ें हैं वो काफ़ी हद तक सेम थी, इसीलिए हमारे बहुत फ्रेंडली और म्यूचुअली सपोर्टेड रिलेशंस हैं। Political relations between the both the countries were established in 1956 और 1956 से ही हमारे पॉलिटिकल रिलेशनशिप्स भी दोनों के चल रहे हैं, यानी कि डिप्लोमेटिक रिलेशंस जो हैं वो चल रहे हैं। Laos has been supportive of major issues of regional and international concerns to India, including India's claim of permanent membership of United Nations Security Council. तो UNSC जो बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है हमारे लिए, उसके अंदर जो इंडिया क्लेम करता है कि हमें भी परमानेंट मेंबर बनाइए, तो उसमें लाओस भी हमारा साथ देता है, हमारे साथ खड़ा होता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि लाओस काफ़ी अच्छा इंडिया का पार्टनर एज ऑफ now है। UNSC पे परमानेंट मेंबरशिप पे मैंने डिटेल लेक्चर्स बनाए हुए हैं, तो आप वो देख सकते हो एंड आपको लिंक्स यहाँ पे मिल जाएंगे। The two countries share age-old civilization ties symbolized by the relics of Buddha encased in the That Lunga Stupa, the national emblem of Laos. तो जो लाओस का नेशनल एम्बलम है वो एक स्टूपा है जो कि बुद्धा का है। सो बेसिकली क्या हो गया कि बुद्धा हमारे हैं, मतलब इंडिया से निकले थे, बुद्धिज्म इंडिया से निकला था, तो इससे भी हमें पता चलता है कि हमारे इनके साथ कनेक्शंस हैं, हिस्टोरिकल कनेक्शंस हैं, एज ओल्ड टाइज हैं। वत पोहू टेम्पल कॉम्प्लेक्स जिसको अभी हमने डिस्कस करना है, जो कि एक एंशिएंट शिवा टेम्पल था एंड इसका जो स्ट्रक्चर है ये फिफ्थ और सिक्स सेंचुरी एडी को डेट बैक करता है। इसको अब रिनोवेशन कराया जा रहा है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। तो बेसिकली जो हमारी एंशिएंट हिंदू साइट्स थी जो कि अलग अलग देशों में थी, लेकिन बाद में किसी वजह से वो ख़त्म हो गई, उन चीज़ों को भी रिस्टोर करने की कोशिश की जा रही है और ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर आता है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसमें कौन हेल्प कर रहा है रेनोवेशन में, रेस्टोरेशन में? आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कर रहा है, क्योंकि एक तो हमारे पास पुराने टेम्पल्स भी हैं और आर्ट एंड आर्किटेक्चर की नॉलेज भी है। लाइन ऑफ क्रेडिट क्या होता है जिसकी हम लाओस के साथ चर्चा करते रहते हैं। तो लाइन ऑफ क्रेडिट जो है वो एक किस्म का सॉफ्ट लोन होता है जिसपे हम डिस्काउंटेड इंटरेस्ट रेट पे देते हैं किसी डेवलपिंग कंट्रीज को, ताकि वो अपने आप को डेवलप कर सके और बाद में हमें धीरे धीरे पैसे भी लौटा सके। The project under LOCs are spread over different sectors like agriculture, infrastructure, telecom, railway, transmission, power and renewable energy. तो हम हर तरह का जो एरिया है उसके अंदर इस चीज़ को कवर कर रहे हैं। तो हम लाओस को काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर रहे हैं एग्रीकल्चर में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, टेलीकॉम में, रेलवेज में, ट्रांसमिशन में और काफ़ी सारी चीज़ों में।
अब देखो ये जो हमने टेम्पल देखा था अभी, तो ये खेमेर जो उनका रेन होता था, जो डायनेस्टी होती थी, उसके टाइम के लोग हैं। जो खेमेर राजा थे वो हिंदू राजा होते थे और इन्होंने शिवा के टेम्पल ज़्यादातर बनाए थे। तो ये जो हमने टेम्पल की इमेज भी देखी थी, वट पोहू टेम्पल, ये भी शिवा टेम्पल है और ये अभी रुइंस में है जिसको हम रिस्टोर कर रहे हैं आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की मदद से। लेटर ऑन जब बुद्धिज्म प्रोमिनेंट हो गया और बुद्धिज्म इंडिया से सर्कुलेट हुआ आपके साउथ ईस्ट एशिया के अंदर, तो थेरावादा बुद्धिज्म यहाँ पे प्रोमिनेंट हो गया और थेरावादा बुद्धिज्म की यहाँ पे पूजा वगैरह होने लगी। तो हमें पता है कि बुद्धिज्म और हिंदुइज्म में काफ़ी अच्छा कोरिलेशन हमेशा से रहा है। तो जो भी मंदिर वगैरह होते थे तो बुद्धिस्ट लोगों ने उसको बस कन्वर्ट किया होता था और कन्वर्जन में भी एज सच कोई डिस्ट्रक्शन नहीं करते थे और आराम से वहीं पे पूजा पाठ वगैरह करने लग जाते थे। तो सेम चीज़ यहाँ पे हमें देखने को मिलती है। और उसके बाद हिंदुइज्म का जो वर्चस्व था वो इस एरिया में कम होने लग गया। इसकी जो माउंटेन पीक है वो अपने आप में आप देख सकते हो यूनिक है और ये नेचुरल लिंगा, यहाँ के लोग बोलते हैं नेचुरल शिवलिंग बनाती है माउंटेन पीक। और जब यहाँ से नदी निकलती है तो वैसे लगता है जैसे कि भगवान शिव के माथे से जो नदी गंगा निकल रही है वैसे। तो ये जो नेचुरल पीक है ये अपने आप में शिवजी को सिंबलाइज कर रही है और जो नदी निकल रही है वो गंगा को रिप्रेजेंट कर रही है। तो इसीलिए इसकी इंपॉर्टेंस है आर्ट एंड कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया। और वर्ल्ड हेरिटेज साइट कौन डेजिग्नेट करता है, ये यूनेस्को डेजिग्नेट करता है। और टॉप थ्री कंट्रीज इस वक्त वर्ल्ड हेरिटेज साइट के जो अंदर आती हैं वो इटली है, चाइना है और स्पेन है। और वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ नेचुरल साइट ही होगी या कल्चरल साइट ही होगी, तो नेचुरल, कल्चरल और मिक्स सभी तरह की साइट्स जो हैं वो वर्ल्ड हेरिटेज साइट डेजिग्नेट की जा सकती हैं। सो आई होप आपको ये पूरा का पूरा चैप्टर क्लियर हो गया होगा, वीडियो क्लियर हो गया होगा और आपको लाओस का मैप भी समझ में आ गया होगा और हमने जो कुछ देखा वो सब आपको क्लियर हो गया होगा। So thank you for watching. तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने favourite teacher से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई टीचर्स के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं। तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन अनअकैडमी प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी वो सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार टीचर्स को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ टीचर्स लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं।
सेकंड, यहाँ पे आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है। तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कम्प्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड आईएएस की भी तैयारी कर रहे हैं। अब आईएएस के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन, अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन, घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे रियल टाइम इंटरेक्शन है टीचर्स के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज डाउट सेशंस ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो टीचर्स के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि टीचर्स के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे। इसके अलावा आपको यहाँ पे अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको PDF notes मिलेंगे एंड PDF भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन PDF फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपके एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के PDF notes दिए जाते हैं।
इसके अलावा आपका फुल सिलेबस कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एन सी नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था, तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा using the code A N I seven. तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और प्लस टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल रहा है using the code A N I seven. तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.